अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन 4.12 की तरफ चलते हैं। अभी बुक में क्वेश्चन है कि why a body can not be in equilibrium due to a single force acting on it. देखें, जब भी इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि अगर हम एक बॉडी के ऊपर सिंगल फोर्स लगा रहे हैं तो बॉडी Equilibrium में क्यों नहीं है, तो आई होप कि अभी तक जितना भी कॉन्सेप्ट आपने इस चैप्टर में सीख लिया Equilibrium का, आपको ये चीज़ पता होगी। लेकिन चलिए मैं फिर भी आपको ये एक्सप्लेन कर देता हूँ। आपको Equilibrium में ये चीज़ पता होनी चाहिए कि हमारे पास जो नेट फोर्स है वो इक्वल टू जीरो होनी चाहिए। नेट फोर्स का मतलब है sum of all the forces acting on a body, ठीक है जी। उसके अंदर हमारे पास अप्लाइड फोर्स भी है, रिएक्शनल फोर्स भी है और समहाउ उसके नॉर्मल फोर्स वगैरह तमाम forces शामिल हैं। अच्छा, अब जब इस तरह का केस है जिसमें आपने एक फोर्स लग रही है तो आपने इसको एक्सप्लेन इस तरह करना है कि जब सिंगल फोर्स लग रही है तो इट मीन्स कि जो इसके ऊपर अप्लाइड एक्सेलरेशन है वो नॉट इक्वल टू जीरो है। जस्ट आपने ये लफ्ज़ लिखना है। अगर आपने ये लफ्ज़ लिख दिया तो आपके कंप्लीट मार्क्स हैं। क्या कि सिंगल फोर्स अप्लाई होने की वजह से हमारे पास जो एक्सेलरेशन है वो नॉट इक्वल टू जीरो है। जब acceleration not equal to zero है तो वो फर्स्ट कंडीशन ऑफ Equilibrium या सेकंड कंडीशन ऑफ Equilibrium हर चीज़ को वायलेट कर रहा है। तो इट मीन्स कि सिंगल फोर्स से कभी भी हमारे पास बॉडी Equilibrium में नहीं होगी। तो आपने बस यही बताना है कि हमारे पास जब भी acceleration not equal to zero हो तो हमारे पास बॉडी Equilibrium में नहीं है, और सिंगल फोर्स जो एक्सेलरेशन क्रिएट करती है वो जीरो नहीं होती बल्कि वो नॉन जीरो होती है।